हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं Twins My World. सबसे पहले तो एक रिक्वेस्ट ये करूंगी कि आप डिस्क्लेमर ज़रूर पढ़ लीजिए। और बहुत सारे लोगों के मन में ये क्वेश्चन आता है कि कैसे किन्नर बच्चे पैदा हो जाते हैं, इंक्लूडिंग मी। मेरे मन में भी ये क्वेश्चन था कि इसके क्या-क्या रीजंस हैं। तो देखिए, एक्चुअल रीज़न जो होते हैं लोग नहीं बता पाते हैं जो, लेकिन कुछ साइंटिफिक प्रूवन जो रीज़न है वो इन सब कारणों में देखा जाता है। तो वो कारण मैं आपको वीडियोस में कंप्लीट बताने की कोशिश करूंगी। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और एक रिक्वेस्ट ये है कि वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिए। तो इंस्टाग्राम हैंडल मैंने नीचे दी हुई है, तो आप एक बार ज़रूर चेकआउट करिए। तो स्टार्ट करती हूँ अपना वीडियो। सबसे पहले तो मैं बात करूँ कि ये किन्नर होते क्या हैं। तो जैसा आप सभी लोग जानते हैं कि जब क्रोमोसोम जो एक्स एक्स जो साथ में आते हैं तो उन्हें उससे हम बेबी गर्ल होने के चांसेस बनते हैं, जो अगर एक्स क्रोमोसोम मिलता है तो। लेकिन अगर वहीं वाई क्रोमोसोम का ट्रांसफ़र हो जाता है, यानी कॉम्बिनेशन एक्स वाई की बनती है, तो बॉय होने के चांसेस होते हैं। लेकिन एक third gender भी होता है जिसे हम किन्नर बोलते हैं, जिसमें लड़के और लड़की दोनों के गुण आ जाते हैं। तो वो किस तरह से ये बच्चे पैदा होते हैं उसका कारण मैं आपको बताना चाहती हूँ। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि तीन महीने जो स्टार्टिंग के होते हैं वो काफ़ी क्रूशियल होते हैं आपकी गर्भावस्था को लेके। तो उस समय बच्चे का विकास हो रहा होता है, लेकिन किन्हीं हार्मोनल चेंजेस की वजह से या किसी समस्या की वजह से, किसी हार्मोन्स की गड़बड़ी के भी वजह से किन्नर जो उत्पत्ति होती है उनमें दोनों साइड्स देखने के लिए मिलते हैं। जैसे बॉयज़ के भी कुछ गुण मिल जाते हैं, कुछ गर्ल्स के भी गुण मिल जाते हैं। या फिर अगर आप एबॉर्शन पिल्स का इस्तेमाल कर रही हैं जो कि लंबे समय तक कर रही हैं, और फिर हाई डोजेज अगर किसी मेडिकेशन का आप इस्तेमाल कर रही हैं, तो इससे भी बहुत ज़्यादा चांसेस ये बनते हैं कि बच्चा इस तरह का हो सकता है। और बहुत सारे लोगों के मन में ये भी आता है कि जब अपने मन से जो लोग कुछ डॉक्टर बन जाते हैं, जब आप गर्भावस्था के दौरान में चलती हैं, जब आपको हर एक चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, इंक्लूडिंग आपकी डाइट, आपकी जो भी एक्टिविटीज़ है, सबका ध्यान रखना पड़ता है। और उस समय आपको किसी भी छोटी मोटी भी कोई बीमारी हो तो खुद से किसी तरह का मेडिकेशन नहीं लेना चाहिए। लेकिन अगर कोई महिलाएं हाई डोज का मेडिकेशन ले लेती हैं जो कि उनके बच्चे के ऊपर या उनके ऊपर बुरा प्रभाव डालता है, तो ऐसा रीज़न माना जा सकता है कि जो बच्चा है वो किन्नर होने के चांसेस बनते हैं। और इसीलिए कहा जाता है, इसीलिए मना किया जाता है कि खुद से अपने डॉक्टर मत बनिए। हमेशा अपने जो भी आप दवाइयाँ ले रही हैं जो गर्भावस्था में, वो अपनी जो गायनेकोलॉजिस्ट हैं उनको ज़रूर एक बार पूछिए, उनको ही पूछने के बाद, सलाह लेने के बाद ही आप सारी चीज़ें करें। और बहुत बार ऐसे भी कारण देखे गए हैं, जैसे अगर अचानक किसी चीज़ की दुर्घटना हो जाना या गर्भवती महिला किसी दुर्घटना का अगर शिकार हो जाती हैं, तो ये भी एक कारण हो सकता है। तो ये जो आपने कंप्लीट जो कारण देखे, मुझे लगता है कि आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। मुझे भी, मैंने भी जो फाइंडिंग्स की है तो मुझे ये सारे कारण पता चले हैं, लेकिन मे भी कुछ अदर कारण भी हो सकते हैं, उसके बारे में मैं नहीं जानती हूँ। तो होप आपको ये कंप्लीट वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। लेकिन मैं सबसे पहले आपको ये बात बोलना चाहती हूँ कि कारण जो भी हो, किसी के भी साथ कुछ भी हो सकता है। देखिए समय है, कोई नहीं जानता है कि किसके घर में किस तरह का बच्चा जन्म लेगा। तो ज़रूरी ये बात है कि आपको उनके प्रति थोड़ा सा संवेदनशील होने की ज़रूरत है। वो भी एक इंसान है, वो भी एक भगवान के द्वारा बनाए हुए लोग हैं जिनको समाज में उनके दर्जा, उनको देखिए समाज में इतना अच्छा दर्जा नहीं मिलता है, लेकिन एज अ ह्यूमन बीइंग हमारा क्या कर्तव्य रहता है कि हमें उनको थोड़ा सा रिस्पेक्ट अगर हम दे देंगे तो उससे हम छोटे नहीं हो जाते हैं। तो जहाँ तक संभव हो सके उन्हें रिस्पेक्ट देने की कोशिश करिए। और देखिए किसी को रिस्पेक्ट देने से आपकी इज्जत कम नहीं होती है बल्कि और बढ़ती है। तो आप उन्हें इज्जत देने की कोशिश करिए। ये सोचिए कि हाँ वो एक ऐसा तबका है जो कि कितना इग्नोरेंट है कि कोई उसे पसंद नहीं करता है जनरली, लेकिन हम अपनी भावनाओं को बदलेंगे तो उनकी स्थिति सुधर सकती है। और खुशी की बात तो ये है कि इंडियन समाज में अब उनकी स्थिति सुधर रही है और उनको थोड़े से प्रिविलेज बहुत सारे दिए जा रहे हैं, तो ये बहुत खुशी की बात है। तो मेरी बस आपसे ये रिक्वेस्ट है कि कभी अगर आप किन्नर को देखो या कभी, तो प्लीज़ उनका मजाक मत उड़ाइए, क्योंकि ये सब कुछ भगवान ने उनके साथ किया होता है, उनका कोई कसूर नहीं होता है। और इनफैक्ट किसी भी इंसान का कोई कसूर नहीं होता है कि कब किसके साथ कैसी संभावनाएं बन जाएं। इसलिए सबको इज्जत दीजिए और अगर सबको इज्जत दीजिएगा तो आपको भी इज्जत मिलेगी। होप आपको मेरा ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो शेयर करिएगा। बहुत सारे लोगों के मन में ये क्वेश्चन आता है तो उनको भी पता चल जाए कि क्या-क्या रीज़न हो सकते हैं। तो प्लीज़ आपको कुछ सावधानियों का बरतना काफ़ी ज़रूरी है। गर्भावस्था में आप अपना एक्स्ट्रा care करिए, अच्छी तरह से डाइट लीजिए, एक्सरसाइजेस करिए, हेल्दी पॉजिटिव बातें सोचिए अच्छा, और खुद से किसी तरह का अदर मेडिकेशंस वगैरह मत लीजिए। Thank you so much for watching Twins My World.